पहले तो उसके पापा और पूफा जी थें गारी में उसके बाद गाली से जब ठोड़ा और आगे पटना से निकल गए तो मतलब उनके भाई सब मतलब बढ़ने लगे मतलब घारी में लगे इंसान logo तो सब लोग बढ़ने लगें थोड़ा थोड़ा की लिया है क्योंकि दूसाधी करना चाहता है क्या दराया क्या पेपर पसाइन करो नहीं मतलब मना किए उसको साधी कर कर लेगा मतलब एक लड़की नहीं कुछ बोड रही है तो तुम क्या समझ लिया कि कुछ नहीं कर सकती है मतलब हम प्रेगनेंट है फिर उसके बाद जब ज्यादा मतलब मेरा हालत खराब होने लगा तो वह अधी वह दबाई नहीं होता है वह खिला दिया लाकर मेरा फोन चीन कर तोड़ दिया यह कहके कि तुम बात हमसे करती थी तो मेरे पास तुमको किस से बात करने का ज़रूरत हम बोलें कि आपके पास आगा तो मेरा फैमली नहीं है हो सकता है आज गुच्छ समय कभी न क प्यार मोहबत साधी धोखा धरी जो है सोसल मीरिया पे चलती आ रही है जैसा कि आपने हमारे चैनल के माध्यम से कई वार देखा कई ऐसे केसिस देखे लेकिन आज का जो यह केस देख रहे हैं यह बहुत थी मतलब उल्जा हुआ है यह जो लड़की देख रहे हैं यह अभी कि एक कई साल की है और एक कई साल में ही मतलब इसकी जिंदगी में इसका उतल फुतल आई है कि जिसका चर्च नहीं है सबसे पहले कहां की रहने वाली हो तुम बिहार सरी क्या हुआ क्या प्रॉब्लम आ रही है तुमको देखिए मतलब कि हम एक लड़के से बात करते थे जि लड़के से नहीं फामली लगाइं clinician Lya लगाएं तो मतल Tiffany को रिखे ज़ए हैं इस लिए कि हो सकता है वो लड़का मतलब प्यार करता है तो कुछ महीं कर सकता है मेरी फ्रेंड पूर थे थे कि साली में आ रहे हो ना उसालू को सादी को बताइं ना की ना एंस War तो फॉन किया लखके से साधी की बातश्य की लाड़ी की बात चीत हुई ती नहीं लज दुभ्ख़नी करना चाहते थे इसलिए हम विन्हाच पूछा के उसको साधी करने के लिए या मैं आर्म मेरे साथ सवाघर मेरे और यहां नहींये संट पो OH चैय को कि अजह तो तो धम मेरे को नी कol you an account पूरा नॉट अन्की वो अन्य साधी कर लेंगे और तुम्हारा तुम्हारा सोच लो कि तुम्हाराया वी तक है ऐसा बोला उसके बाद फिर हम डर गाया कि मतलब सवाल यह नहीं उटता था कि वह बोला कि तुम से कोई परवा नहीं था लेकिन बात मेरा फैमली का था फैमली को हार्म करने की धंकी देता है कि मेरा भाई चोटा तो कहीं भी खेलना चला जाता है तो उसका डर था तो कुछ कर ना दे वासी का दाव फिर वह राव को मेरा रच दर दी यह हम मजबूरी में उससे साधी की हैं शादी कर ली यह हैं बहांडर मंदिल में पहले शाधी किया पटना महाबीन चैक्शन के पास म उसके बाद वहां में साधी करने के बाद हम आठर दीन ही रहने हे लिए उसके बाद उसका फैमिली का फोन थी Absolutely यह उटाता था तो हम उसको एक दिन बोले कि हो सकता है इतना दिन से गाइब हो कुछ बात होगा उठा कर लो हैं ठीजी कि यञित्व मेरीने चाहते हैं कि और पापा आ रहे हैं लेने के लिए क्लिए हम अपके घर वाला इसलिए तो उसके घर नहीं जाना चाहते थे इसलिए तो उसका फैमली जो है तो उसकी मा हम उद खूल की बोली की ले कर रहा उसको हम रहें गए इसको मेरा वेमली है तो वह से हां है And gases to상 a nov लेकर तो öl्या उसके आपके बीदार ठाए और उसके पर K你 een पूरा एक दम मतलब उसको बोह रहत के हम नहीं जाएंगे लेकिन फिर भी बोला कि ठीक है चलो एक दू महीना रहा ना उसके बाद हम तुमकी पटना वापस लाएंगे एन therapist कि भी टेचा से निकल गाए मुझां उनके भाई सब मतलब बढ़ने लगें इंसान आर्फ इतना फैमली है तो मतलब खली लड़का था सब मतलब उसकाा फैमिली इसका क cancel फैमिली तो इसके कालान हम लोग छुपे हुए थे उसके बाद क्या हुआ कि लोग ना मतलब हम लोग को हिलसाम ले जाकर उनके पापा साधी करवाएं उसके बाद कुछ दिन हम लोग सही से रहें मतलब अच्छे से रहें कि मतलब यह उसकी ममी उसको बहिका लगी क्या हुए कि मतब प्रीगन लग्साज पर लिग करता दो हम uniform का जाने के साध़ी तो नहीं को नहीं होगा उसको बोले कि मतलब ऐसा हो ही नहीं सकता जब एक लड़की एक और घर में और दूसरी आ जाए तो अच्छे से कोई रह सकता है यह बात तो सही है कोई भी जानता सब जानता लेकिन फिर भी वो लोग हमको टॉचर करने लगे और पता चला कें प्रेग होट या फिर माँ कड़ यह मतलब कर दो तो की मपी कहना था कि दीवाल में खुझ से कर लेता है कुझ से पागल है कि खुझ से अपना बर्पार आपका बेबी का क्या हुआ हुआ कि इतना मारा कि मतलब नहीं के जोगी और उसके बाद जब जादा मेरा हालत खराब होने लग आपको तो द्यान रखना चाहिए और खाना टाइम पे खाई लेकिन खाना मतलब की ठीक है खाना लेकिन हर इंसान को अपना अपना सौक होता है है कि नहीं कोई वी उसका वी फैमिली को अगर घर पे आये तो अपनी बहन को पीछे पीछे लगा देता था मेरे कि जाओ कि उन नजर विम्हें बिलाते थे अपनी मौसी से नजर भी नहीं मिलाया जगड़ा थे भी आपने नहीं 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 पर चीन कर तोड़े यह कि तुम बात हमसे करती थी तो मेरे पास वयव तुम को किस्सें बात करने नहीं हम जबilly की है हॉ सकता है आज गुष्लम है तो कबी नहीं रभी फोन करी दे तो भोला नहीं जो तुम मेरे पास आ अगए तऺ कोई ज़रूरत नहीं चीना तोड़ा दिया मेरा और स्टी मैं तोड़ दिया उसके देने विए मैं ता किसी फ्रेंड से भी उसका फोन भी आ जाता था कभी लेकिन फिर भी हम बात करना चाहतेते तो है इस यह कागज कया है और यह कागता होता का है कि आप तुम हमको छोड़ दिया मतलब जबर्दस्ति लिया है क्योंकि उदूसरा साधी करना चाहता है क्या ड़ाया क्या दंगा बोला की डिवोस के पर साइन करो नहीं तो तुम को क्या हो जागा की सजा ही नहोगा थोड़ा दिन जेल खट लेंगे ऐसा बोला कि और उनके पीटाजी टीचर है कि वह लड़की के तो सपोर्ट करने वला पोई है नहीं कुछ कुल कर सकते हैं मेरा तो पूरा सब लोगों साथ दे रहा है उसका समझें और किसी से भी मतलब हम कुछ नहीं कहते थे मतलब कुछ कहने ही देता ही तो कहसे कहते है जबकि वह भी प्सक्राइब चाहें कुछ रह रहेंगे को माहा से चला दिया जब्रत्स्ती चाहा कम क्षौड़ा कर रहेंगों मत्लब कुछ लिएक लगश है है उसी में मतलब हम अपना रह रहे हैं हाँ और यहीं चाहते हैं कि बस जो मेरे साथ किया है वह अगली लड़की साथ ना करें अच्छा और आप से पहले भी उसकी कोई गर्फेंड वेगे रहती क्या जी हाँ मेरे से पहले गर्फेंड थी उसकी जो कि उससे भी बात करता था लेकिन लड़की मतलब गाव में हम उसको उसके जाने के बाद हमको पता चला साथी के बाद पता चला कि लड़की प्रेगनेंट थी प्रेगनेंट हाँ लड़की कहती थी बच्छा तुम्हारा ही है लेकिन वह नहीं मानता था कि बच्छा मेरा है नहीं मानता था तो फिर क् लड़की तो बहुत मतलब तूट गई थी एकदम अंदर से फिर उसके पेरेंस उसका साधी कहीं कर दी है तो मतलब रही अभी और उस मतलब गलती तुम लोग किया और बच्चा सच भूगत रहा है ना उन तो अपने साधी करके चली अपने सस्राल और तुम मचे सरह रहा हो औ बच्चा भूग रहा है तुम्हारा जो तुम नलाइक उलाद जो पैदा किया वह उना भूग रहा है बच्चा क्या गलती था उससाधी तुमको करना चाहिए अब आपको क्या लगता है तो आपके माता-पिता भी आपसे बातचीत नहीं करते हैं अब भी एक्सेप्ट नही आधास से ज्यादा का मतलब सौ में से 90 परसेंट लड़की का जिन्दगी बरबाद हो रहा है तो देख रहे हैं जो कहानियां आपने अभी शुना जो देखा किस कदर ये चीजे मतलब प्यार मोहबत के जाल में मतलब लड़के हो या लड़कियां फशाते हैं शाधी व्याह करते हैं चाहिए कोई भी रिलेशनसिप में आते तो सोच समझ के आए और अगर किसी से शाधी प्यार मोहबत चलो अलग बात है किसी से बादचीत करना लेकिन साधी व्याह करके आप मतलब क्या भूजा फांक लिए फेक दिए अगर वह लड़का गलती किया है तो लड़के को सक्त से सक्त उस पर कारवाई की जाए उसे सजा मिलनी चाहिए बाकी आप क्या सोच रखते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा धन्यवाद आप देख रहे हैं ब्यार टाइमस 24